दोस्तों, इस वीडियो में आप जानेंगे online pan card में करेक्शन कैसे करना है। अगर आप अपने pan card में अपना नेम, अपने फादर्स का नेम, डेट ऑफ बर्थ या फिर अपने Photograph को चेंज या फिर अपडेट करना चाहते हैं, अपने सिग्नेचर को अपडेट करना चाहते हैं, तो अब आप घर बैठे ही ऑनलाइन इस प्रोसेस को कर सकते हैं। आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी और आपके pan card में करेक्शन होकर के 10 से 15 दिन में स्पीड पोस्ट के जरिए आपके घर तक आपको आपका pan card मिल जाएगा। क्या है पूरा प्रोसेस pan card में करेक्शन करने का, जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक और वीडियो को कंटिन्यू देखते रहिए।
अपने pan card में करेक्शन करने के लिए आपको गूगल में सर्च करना है pan card correction. जैसे ही आप ये सर्च करेंगे फर्स्ट लिंक आपके सामने आ जाएगा ऑनलाइन पैन एप्लीकेशन एनएसडीएल का। इस लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। आप डायरेक्ट उस लिंक पे क्लिक करके भी इस पेज पे आ जाएंगे। इस पेज पे आने के बाद दोस्तों आपको नीचे अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन सेलेक्टेड देखने को मिलेगा, आपको इसे सेलेक्टेड रहने देना है। नीचे आपको एप्लीकेशन टाइप में क्लिक करना है। यहाँ पे आपको थर्ड ऑप्शन देखने को मिलेगा, चेंजेस और correction in existing PAN data and reprint of PAN card. तो दोस्तों आपको थर्ड वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको कैटेगरी का ऑप्शन मिलेगा, तो कैटेगरी में आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको इंडिविजुअल को सेलेक्ट कर लेना है। एंड उसके बाद आपको एप्लीकेंट इन्फॉर्मेशन में अपनी इन्फॉर्मेशन एंटर करनी है। सबसे पहले आपको टाइटल सेलेक्ट कर लेना है श्री श्रीमती कुमारी। एंड उसके बाद आपको अपना नेम एंटर करना है, फुल नेम एंटर करना है। सबसे पहले आपको अपना last name, sir name enter करना है और उसके बाद आपको अपना फर्स्ट नेम एंटर करना है। अगर आपके नेम में मिडल नेम है तो आप मिडल नेम के बॉक्स में मिडल नेम को एंटर कर दीजिए। एंड उसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे एंटर करना है। आप इस पर क्लिक करेंगे तो कैलेंडर में से आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को सेट कर लेना है। एंड उसके बाद आपको अपनी ईमेल आईडी एंटर करनी है और मोबाइल नंबर एंटर करना है। और नीचे आपको वेदर सिटीजन ऑफ इंडिया में येस के ऑप्शन को टिक कर देना है और पैन नंबर के नीचे बॉक्स में आपको अपना पैन नंबर एंटर कर देना है, जो भी आपका पैन नंबर है। एंड उसके बाद आपको नीचे कंसेंट दे देना है इस बॉक्स को टिक करके। और सारी डिटेल्स एंटर करने के बाद नीचे आपको कैप्चा कोड देखने को मिलेगा। कैप्चा कोड आप इस बॉक्स में एंटर करेंगे और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो आपका यहाँ पे एक टोकन नंबर जनरेट हो जाएगा। इस टोकन नंबर को आपको कॉपी करके रख लेना है। एंड उसके बाद आपको continue with PAN application form के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको फोर स्टेप्स कंप्लीट करने हैं। फर्स्ट है यहाँ पे गाइडलाइंस का, जो कि ऑलरेडी टिक हो चुका है। एंड उसके बाद पर्सनल डिटेल्स एंड उसके बाद contact and other details and उसके बाद डॉक्यूमेंट डिटेल्स। तो यहाँ पे जो है हम अपनी पर्सनल डिटेल्स अभी एंटर करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे तीन ऑप्शंस मिल जाते हैं कि किस तरीके से जो है आप अपने pan card में करेक्शन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। तो यहाँ पे जो सेंटर वाला ऑप्शन है, जो कि सेकंड ऑप्शन है, submit scanned images through e sign, यानी कि इस ऑप्शन में जो है आप अपनी मनपसंद की Photograph और सिग्नेचर भी अपलोड कर सकते हैं एंड जो भी करेक्शन करना चाहते हैं वो आप कर पाएंगे। तो आपको सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। एंड उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपको whether physical PAN card is required में येस के ऑप्शन को टिक कर देना है। एंड उसके बाद नीचे आपको परमानेंट अकाउंट नंबर में आपका पैन नंबर आपको देखने को मिलेगा। नीचे आपको आधार नंबर के बॉक्स को टिक कर देना है और नीचे इस बॉक्स में आपको अपने आधार कार्ड के लास्ट के फोर डिजिट्स एंटर करने हैं।
उसके बाद आपको ई I D number देखने को मिलेगा ओनली फॉर इंडिविजुअल, तो इस बॉक्स को भी आपको टिक कर देना है। एंड नीचे आपको यहाँ पे नेम एज पर आधार का ऑप्शन मिलेगा, तो आपके आधार कार्ड पे जो भी आपका नेम है वो सेम टू सेम नेम आपको यहाँ पे एंटर कर देना है और यही नेम आपके pan card पे प्रिंट होकर आएगा। तो दोस्तों आपको अपना नेम यहाँ पे एंटर कर देना है। उसके बाद goods and services tax number को आपको ब्लैंक छोड़ देना है और नीचे आपको full name of the applicant का ऑप्शन मिलेगा, इस बॉक्स को आपको टिक कर देना है और नीचे आपकी डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आपको नीचे डेट ऑफ बर्थ का ऑप्शन मिलेगा, इस बॉक्स को आपको टिक कर देना है। दोस्तों अगर आप अपनी डेट ऑफ बर्थ में करेक्शन करना चाहते हैं तो सिंपल आप इस पर क्लिक करेंगे और कैलेंडर में से आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को सेट कर लेना है जो अभी आप अपने pan card पे चाहते हैं, और अगर सही है तो इसे आपको ऐसे ही रहने देना है और डेट ऑफ बर्थ के बॉक्स को आपको ज़रूर से टिक करना है। एंड उसी के साथ आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है और ऊपर बॉक्स को भी टिक कर देना है। एंड उसके बाद नीचे आपको photo mismatch and signature mismatch का ऑप्शन मिलेगा, तो ये ऑलरेडी टिक रहेगा। उसके बाद आपको डिटेल्स ऑफ पेरेंट्स का ऑप्शन मिलेगा। पहले आपको अपने फादर का नेम एंटर कर देना है। सबसे पहले आप उनका लास्ट नेम यानी कि सर नेम एंटर करेंगे, उसके बाद फर्स्ट नेम एंटर करेंगे और अगर मिडल नेम है तो मिडल नेम में एंटर कर देंगे। उसके बाद आपको मदर्स नेम एंटर करना है जो कि ऑप्शनल है। अगर आप अपने pan card पे अपनी मदर का नेम नहीं चाहते हैं तो आपको अपनी मदर का नेम एंटर करने की ज़रूरत नहीं है, और अगर आप मदर का नेम चाहते हैं तो यहाँ पे आपको अपनी मदर का नेम भी एंटर कर देना है। और नीचे आपको ऑप्शन मिलता है parents name to be printed on the PAN card, यानी कि आप अपने pan card पे अपने फादर्स का नेम चाहते हैं या फिर मदर का, वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा कॉन्टैक्ट एंड अदर डिटेल्स का। दोस्तों यहाँ पे है सबसे पहले कि आपको अपना एड्रेस एंटर करना है। एड्रेस के लिए आपको यहाँ पे रेजिडेंस एंड ऑफिस का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है कि आप अपना रेजिडेंस एड्रेस एंटर करना चाहते हैं या फिर ऑफिस एड्रेस। दोस्तों जो भी आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे उसी एड्रेस पे आपका pan card प्रिंट होकर जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो है हम रेजिडेंस को सेलेक्ट कर लेंगे एंड उसके बाद रेजिडेंस एड्रेस आपको एंटर कर देना है। एड्रेस में यहाँ पे सबसे पहले आपको flat, room, door, block number जो भी है वो एंटर कर देंगे। उसके बाद आपका विलेज कौन सा है, परमाइसिस बिल्डिंग कौन से है, तो वो आप एंटर कर देंगे। एंड उसी के साथ road, street, lane, post office वो एंटर करेंगे। एंड उसके बाद एरिया, लोकेलिटी, सब डिवीज़न क्या है वो एंटर करेंगे। टाउन है, सिटी है या फिर डिस्ट्रिक्ट है वो आप एंटर कर देंगे। एंड उसके बाद आपको कंट्री नेम में नीचे सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है इंडिया और इंडिया को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको अपनी स्टेट यूनियन टेरिटरी को सेलेक्ट करने के लिए इस ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपनी स्टेट या फिर यूनियन टेरिटरी जो भी है उसे सेलेक्ट कर लीजिए। एंड उसके बाद आपको अपना पिन कोड एंटर करना है जो भी आपके एरिया का पिन कोड है। एड्रेस एंटर करने के बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा telephone number and email ID details का।
यहाँ पे आप कंट्री कोड में सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको टाइप करना है इंडिया। आप जैसे इंडिया टाइप करेंगे तो यहाँ पे आपको इंडिया 91 का ऑप्शन मिल जाएगा, तो सिंपल आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है। एंड उसके बाद आपको एरिया एसटीडी कोड को ब्लैंक छोड़ देना है। एंड उसके बाद आपका mobile number and email ID आपको देखने को मिलेगी। एंड यहाँ पे नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा mention other permanent account number, इसे आपको खाली छोड़ देना है और नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको अपनी डॉक्यूमेंट डिटेल्स एंटर करनी है। सबसे पहले आपको proof of identity, proof of address, proof of date of birth enter करना है, जिसमें कि आप अपना आधार कार्ड का डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आप प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स की डिटेल्स देखने को मिल जाएगी, जिसमें कि आप ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट या फिर कोई और डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आसान रहेगा, यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेना है। आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको Aadhaar card issued by UIDAI का ऑप्शन मिलेगा, तो सिंपल आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद प्रूफ ऑफ एड्रेस में आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी आपको आधार कार्ड यूआईडीएआई का ऑप्शन मिल जाएगा, सिंपल आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है। एंड उसके बाद proof of date of birth में भी सेम आपको यहाँ पे आधार कार्ड वाले ऑप्शन को ही सेलेक्ट कर लेना है। एंड उसके बाद आपको प्रूफ ऑफ पैन का ऑप्शन मिलेगा, तो प्रूफ ऑफ पैन में जो है अगर आपके पास कॉपी ऑफ PAN card है या फिर copy of PAN allotment letter है तो उसे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप यहाँ पे नो डॉक्यूमेंट को ही सेलेक्ट कर लीजिए। एंड उसके बाद आपको डिक्लेरेशन का ऑप्शन मिलेगा, तो आई वी के आगे जो बॉक्स है उसमें आपको यहाँ पे अपना नेम एंटर कर देना है, फुल नेम आपको एंटर करना है। उसके बाद नीचे आप सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको हिमसेल्फ हर सेल्फ को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा नंबर ऑफ डॉक्यूमेंट्स की कौन सा डॉक्यूमेंट जो है आप यहाँ पे अपलोड कर रहे हैं और कितने डॉक्यूमेंट्स को आपने यहाँ पे सेलेक्ट किया है। तो यहाँ पे हमने एक ही डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट किया है जैसे कि आधार कार्ड, और उसी को हम अपलोड करने वाले हैं, तो हम यहाँ पे वन एंटर कर देंगे। एंड उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे प्लेस का ऑप्शन मिलेगा, तो आप जिस भी सिटी में रहते हैं उस सिटी का नेम है यहाँ पे एंटर कर दीजिए। एंड उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको अपलोड फोटो सिग्नेचर का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो है अब आप अपनी मनपसंद की Photograph और सिग्नेचर को अपलोड कर सकते हैं जो कि आपके PAN card पे प्रिंट होकर आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे फोटो कैसे अपलोड कर सकते हैं उसके लिए आपको यहाँ पे रेड प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है और अपने Photograph की फाइल को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड जैसे यहाँ पे अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका Photograph यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो है आपको अपने Photograph की जो फाइल साइज़ है वो यहाँ पे 50 केबी से कम का ही रखना है। एंड उसी के साथ सिग्नेचर भी आपको इसी तरीके से अपलोड कर लेने हैं। एंड उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स का। यहाँ पे आपको अपना डॉक्यूमेंट कोई भी अपलोड करना है, जैसे कि हम आधार कार्ड को अपलोड करने वाले हैं तो यहाँ पे आपको अपने आधार कार्ड की फ्रंट एंड बैक साइड की यहाँ पे एक पीडीएफ क्रिएट कर लेनी है, जिसका कि फाइल साइज जो है वो 300 केबी से कम का होना चाहिए। एंड उसके बाद आपको सिंपल अपलोड करने के लिए रेड वाले प्लस आइकन पे क्लिक करना है। एंड उसके बाद आपको अपने आधार कार्ड की पीडीएफ फाइल को सेलेक्ट कर लेना है।
एंड जैसे ही यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगी उसके बाद आपको ऊपर अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, तो आपका सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट भी यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। एंड उसके बाद नीचे आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज आपका ओपन होगा और यहाँ पे जो है आपका एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा। और यहाँ पे अब आपको अपनी डिटेल जो है वो कंफर्म करनी है। सबसे पहले आपका यहाँ पे परमानेंट अकाउंट नंबर आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आधार नंबर, अब यहाँ पे आपको नीचे अपने आधार नंबर के फर्स्ट के एट डिजिट्स एंटर करने हैं। एंड उसके बाद जो भी आपकी डिटेल्स हैं, जो भी अभी आपने यहाँ पे एंटर की, वो आपको यहाँ पे एक बार चेक कर लेनी है। आपको चेक करते करते नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे सबसे नीचे आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा प्रोसीड का। आपको प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा मोड ऑफ पेमेंट का। यहाँ पे आपको ऑनलाइन पेमेंट करने के दो मेथड देखने को मिल जाएंगे। आप किसी भी एक मेथड को यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। तो आपको नीचे यहाँ पे one hundred six point ninety rupees की यहाँ पे पेमेंट करने को मिल जाएगा। एंड यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपको टर्म्स ऑफ सर्विस को सेलेक्ट कर लेना है, इस बॉक्स को टिक कर देना है। उसके बाद प्रोसीड टू पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपके सामने कंफर्म पेमेंट का ऑप्शन आएगा, आपको नीचे पे कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे पेमेंट पेज पे। दोस्तों यहाँ पे जो है आपको क्यूआर कोड देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप क्यूआर कोड को स्कैन करके या फिर यूपीआई के through, credit card, debit card या फिर इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू जिस भी तरीके से पेमेंट करना चाहते हैं तो पेमेंट आपको यहाँ पे सक्सेसफुली कर देनी है। पेमेंट जैसे ही आप कर देंगे तो आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे नेक्स्ट पेज पे। पेमेंट रिसिप्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी, जिसमें कि आपका ट्रांजैक्शन स्टेटस आपको देखने को मिल जाएगा सक्सेस। यहाँ पे आपको नीचे कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा आधार ऑथेंटिकेशन का। यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, ऑथेंटिकेट एंड कंटिन्यू का। यहाँ पे आपको पहले ऊपर बॉक्स को टिक कर देना है, कंसेंट दे देना है। उसके बाद आपको नीचे ऑथेंटिकेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ऑथेंटिकेट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा ओटीपी ऑथेंटिकेशन का। इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे आपको ओटीपी एंटर करना है। जो भी आपने आधार नंबर एंटर किया होगा, आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक्ड होगा उस पर जो है एक ओटीपी गया होगा, वो ओटीपी आप यहाँ पे एंटर करेंगे। उसके बाद आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा कंटिन्यू विद ई साइन का। इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना ई साइन कंप्लीट करना है। उसके लिए दोस्तों आपको ऊपर बॉक्स के ऑप्शन पे टिक कर देना है एंड नीचे आपको यहाँ पे वर्चुअल आईडी या फिर आधार नंबर एंटर करना है। तो हम यहाँ पे अपना आधार नंबर एंटर करेंगे एंड सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक्ड है उस पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आप यहाँ पे एंटर करेंगे और उसके बाद वेरीफाई ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो सक्सेसफुली हमारे यहाँ पे ई साइन कंप्लीट हो जाएगा और यहाँ पे सक्सेसफुली आपका pan card correction के लिए अप्लाई हो चुका है। दोस्तों यहाँ पे जो है आपको एक्नॉलेजमेंट देखने को मिल जाएगा।
इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ फाइल में। यहाँ पे जो है इस पीडीएफ फाइल को जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे उसके बाद ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपसे पासवर्ड पूछा जाएगा। तो पासवर्ड जो है वो आपकी डेट ऑफ बर्थ ही रहती है। सबसे पहले आपको यहाँ पे डेट, उसके बाद मंथ, उसके बाद ईयर एंटर करनी है। तो ये पीडीएफ फाइल यहाँ पे ओपन हो जाएगी और आप अपना एक्नॉलेजमेंट लेटर यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों pan card को करेक्शन के लिए अप्लाई करने के बाद आपको 10 टू 15 डेज़ का वेट करना है। 10 टू 15 डेज़ के अंदर आपके घर पर पोस्ट ऑफिस के थ्रू आपका pan card आपको रिसीव हो जाएगा। दोस्तों इस तरीके से आप अपने pan card में करेक्शन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अपने pan card में अपनी मनपसंद Photograph और सिग्नेचर को अपलोड कर सकते हैं। दोस्तों I hope कि ये प्रोसेस आपको सही तरीके से समझ में आया होगा और वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, इसलिए वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा आगे भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।